आज इस वीडियो में हम बहुत ही ब्यूटीफुल ये फ्रिल वाली कार्डिगन बुनना सीखेंगे, जो कि हम एक साल से बड़े और तीन साल तक के बच्चों की नाप की बुनना सीखेंगे। साथ ही में हम तीन साल से बड़े और साढ़े चार साल तक के बच्चों के लिए फंदे कितने रखने हैं और नाप उसकी कितनी रखनी है वो भी जानकारी लेंगे। हाय एवरीवन, मैं भुवी, मेरी knit and much more family और मेरे सारे व्यूवर्स का मेरे channel knit and much more में बहुत बहुत स्वागत है। I hope आप सभी हमेशा की तरह हैप्पी और हेल्दी होंगे। यदि ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और इसी तरह की knitting रिलेटेड वीडियो आप देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल न भूलिएगा। तो Friends, ये है वो कार्डिगन जो आज हम बुनना सीखेंगे। आज के वीडियो में हम एक साल से बड़े और तीन साल तक के बच्चों के नाप की ये कार्डिगन बुनना सीखेंगे। इस कार्डिगन की जो बुनाई है वो गले से ही हुई है, लेकिन इसमें नेक की बुनाई करने के बाद हमने यहाँ पे फंदे अभी डिवाइड नहीं करने हैं। इस कार्डिगन की बुनाई बिल्कुल अलग तरीके से होगी और आगे हमें फंदे कैसे बढ़ाने हैं वीडियो में आगे हम सीखेंगे। फिर इसमें हमने फ्रिल की भी बुनाई करनी है। फिर फ्रिल की बुनाई पूरी होने के बाद ही हम इसमें जो फ्रंट है, बैक और शोल्डर के पार्ट को डिवाइड करेंगे। अब इसकी बुनाई तो हम आगे वीडियो से ही जानेंगे कि कैसे हुई है। बैक साइड में भी आप देख सकते हैं हमने फ्रिल की बुनाई की है। फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ने से पहले हम शोल्डर के पार्ट को अलग करके स्लीव की बुनाई करेंगे। स्लीव में भी हमने फ्रिल की बुनाई की हुई है। स्लीव्स की बुनाई पूरी करने के बाद फिर हमने फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़कर इसके आगे बुनाई करनी है और इसकी लंबाई पूरी करनी है फ्रिल के साथ। बैक पार्ट आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम हमने बुना है। इसकी जो लंबाई है टोटली आपकी बेबी के हाइट और वेट पे ही डिपेंड करेगा। अब इस कार्डिगन की बुनाई हमने कैसे करनी है स्टेप बाय स्टेप आगे हम सीखेंगे। इस तरह की कार्डिगन बुनने में एक साल से बड़े और तीन साल से छोटे बच्चों के लिए एक सौ पिचासी ग्राम लगभग वूल यूज़ हुआ है और तीन साल से बड़े और साढ़े चार साल तक के बच्चों के लिए लगभग 240 ग्राम वूल यूज़ हुआ है। Friends, आगे बढ़ने से पहले दोनों कार्डिगन्स की एक बार नाप ले लेते हैं। ये है जो आज हम बुनना सीख रहे हैं एक साल से बड़े और तीन साल तक के बच्चों के नाप की। तो इसकी एक बार लंबाई कितनी है वो देख लेते हैं। तो नेक से ही इसकी हम लंबाई में नाप लेंगे। तो यहाँ से मैं नाप रही हूँ, ये लगभग चौदह इंच लंबा मैंने बुना है। इसकी जो लंबाई है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। जब आर्म होल की लेंथ कंप्लीट हो जाए तो इसकी जो लंबाई है आप अपने बेबी के हिसाब से लंबा या इसको कम बुन सकते हैं। इसकी लंबाई की तो हमने नाप ले ली है। अब हम इसके स्लीव की नाप ले लेते हैं। स्लीव को कितना लंबा हमने बुना है। स्लीव की लंबाई भी हम यहाँ नेक से ही लेंगे। तो इतना यहाँ से हम इसकी लंबाई ले तो लगभग चौदह इंच हमने इसको लंबा बुना है। स्लीव की लंबाई भी टोटली आप पे डिपेंड करता है आपको कितना लंबा बुनना है। स्लीव की नाप तो हो गई, अब आर्म होल की लेंथ देख लेते हैं। इसकी जो बुनाई हुई है इस तरह से हुई है कि ये पहनने में बहुत ही कंफर्टेबल है।
और गले से इसकी ऐसे आमूल की हम नाप लें तो ये लगभग हमने इसको साढ़े सात इंच लंबा बुना है। ये थोड़ा सा ज़्यादा आप बुन लें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा, लेकिन ये ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। अब एक बार इसकी चौड़ाई देख लेते हैं, ये भी चौड़ाई भी इसकी काफ़ी है। अब इसकी ऐसे नाप ले आगे से देखें तो ये लगभग आपको यहाँ ग्यारह इंच लगभग दिख रहा है, लेकिन ये पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल है, चौड़ाई इसको काफ़ी हल्के हाथों से बुना है। हमने कार्डिगन की लंबाई, चौड़ाई और स्लीव की और आमूल की लेंथ की नाप तो ले ली है, लेकिन जब आप गले की इसकी बुनाई करें तो फंदे आप जब कास्ट ऑन करते हैं तो काफ़ी हल्के हाथों से कास्ट ऑन करिएगा और बॉर्डर की बुनाई भी बहुत हल्के हाथों से करिएगा। अब इस कार्डिगन की भी हम नाप ले लेते हैं, जो कि हमने तीन साल से बड़े और साढ़े चार साल तक के बच्चों के नाप की बुनी है। तो इसकी लंबाई की नेक से नाप ले तो इसको लगभग सोलह इंच लंबा मैंने बुना है। इसकी जो लंबाई है टोटली आपकी बेबी के हाइट पे डिपेंड करता है, आप इसको कितना लंबा बुनना चाहते हैं। लंबाई की तो नाप हमने ले ली, अब स्लीव की भी नाप ले लेते हैं। स्लीव को मैंने सोलह इंच लगभग लंबा बुना है। अब इसके आमूल की लेंथ देख लेते हैं। आमूल की लेंथ लगभग साढ़े आठ इंच लंबा बुना है। आमोल की जो लेंथ है वो थोड़ी ज़्यादा हो जाए, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ये कम नहीं होना चाहिए। अब इसकी चौड़ाई ऐसे नाप के देखें तो ये लगभग साढ़े बारह इंच आगे से दिखाई दे रहा है, लेकिन ये काफ़ी हल्के हाथों से बुना है तो पहनने में बहुत ही सॉफ्ट और कंफर्टेबल है ये। यदि नॉर्मल हाइट वेट है तो पाँच साल तक के बच्चों को भी ये ईजिली आ जाएगी, ये इस तरह से बुना गया है। अब आप कहेंगे कि दोनों कार्डिगन तो हम सेम मेथड से बुनेंगे तो आमूल की लेंथ बढ़ेगी कैसे? तो जो ये डिस्टेंस है इसमें वो डिस्टेंस हमने बढ़ानी है, बस यहीं पर हमने डिस्टेंस को बढ़ा देना है, इसकी लंबाई वैसे ही बढ़ जाएगी और जो फ्रिल की लंबाई है वो भी उसी के हिसाब से आपको बुननी होगी। तो इसी डिस्टेंस को बढ़ाकर या घटाकर और जो फ्रिल की लंबाई है उसको लंबा या छोटा करके आप किसी भी एज के लिए बुन सकते हैं, लेकिन गले के फंदे बिल्कुल ठीक होने चाहिए एज के हिसाब से। दोनों कार्डिगन्स की हमने मेजरमेंट भी ले ली है और इन दोनों में कितना वूल यूज़ हुआ है पहले हमने जान लिया है। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आगे की जानकारी लेते हैं। तो चलिए आगे हमें इस कार्डिगन को बुनने के लिए कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है वो जान लेते हैं। जो ये कार्डिगन है मैंने सेम वूल से ही बुनी हुई है। तो इस कार्डिगन को बुनने के लिए मैं Vardhman की ही ब्लू बेल वूल यूज़ कर रही हूँ, जो कि 3 ply वूल है और ये 100 ग्राम की एक बॉल आती है। इस वूल के हिसाब से ही हम फंदे डालेंगे और कार्डिगन की मेजरमेंट होगी। अब इसको बुनने के लिए मैं 9 नंबर की सर्कुलर नीडल यूज़ कर रही हूँ, बाद में हम 10 नंबर की भी यूज़ करेंगे। इसके अलावा हमें कैंची, सुई और मेजरमेंट टेप की ज़रूरत पड़ेगी। तो यही वो चीज़ें हैं जो इस कार्डिगन को बुनने के लिए हमें चाहिए। तो चलिए कार्डिगन की बुनाई शुरू करते हैं और इसके लिए फंदे कास्ट ऑन करते हैं। ये टॉप टू डाउन कार्डिगन है तो सबसे पहले हम नेक की बुनाई करेंगे। ये जो कार्डिगन आप देख रहे हैं ये 3 साल से बड़े और साढ़े चार साल तक के बच्चों के नाप की बुनी है। तो इसमें 86 फंदे मैंने कास्ट ऑन किए हुए हैं और आज हम 1 साल से बड़े और 3 साल तक के बच्चों के लिए कार्डिगन बुनना सीख रहे हैं, तो उसके लिए हमें 76 फंदे कास्ट ऑन करने हैं।
छियासी फंदे हमने तीन साल से बड़े बच्चों के लिए कास्ट ऑन करने हैं और एक साल से बड़े बच्चों के लिए हमने छिहत्तर फंदे अभी कास्ट ऑन करने हैं। तो छिहत्तर फंदे या सेवेंटी सिक्स फंदे हम कास्ट ऑन कर रहे हैं और फंदे कास्ट ऑन करने के लिए आपको जो भी मेथड कंफर्टेबल लगता है उस मेथड से आप फंदे कास्ट ऑन कर सकते हैं। और ये 3ply वूल के लिए ही एप्लीकेबल है। यदि आप इसे पतली वूल यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आपको छः से आठ फंदे ज़्यादा कास्ट ऑन करने होंगे। यदि आप बहुत ज़्यादा टाइट बुनते हैं तो आप थोड़े फंदे ज़्यादा भी कास्ट ऑन कर लेंगे तो नेक की बुनाई अच्छे से होगी। यदि आप नेक को बहुत टाइट बुनेंगे और फंदे कम होंगे तो पहनने में अनकंफर्टेबल होगा, तो उसके लिए आप दो से चार फंदे ज़्यादा भी कास्ट ऑन कर लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमने छिहत्तर या सेवेंटी सिक्स फंदे कास्ट ऑन कर लिए हैं। अब आगे नेक के बॉर्डर की बुनाई हम शुरू करेंगे। तो यहाँ से हम रो वन काउंट करेंगे और इसी तरह से नेक की बुनाई करेंगे जैसे हमने इस कार्डिगन में की हुई है। ये रॉन्ग साइड है और इसको हम रो वन काउंट करेंगे और इस रो की बुनाई हम पर्ल ही करेंगे। तो सेवेंटी सिक्स फंदों को हमने पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। रॉन्ग साइड रो वन की हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें आगे बॉर्डर की बुनाई पूरी करनी है तो पर्ल रोज हमें बुनते जाने हैं। यदि आप नेक के बॉर्डर की जो चौड़ाई है कम या ज़्यादा रखना चाहते हैं तो अपने हिसाब से आप इसकी चौड़ाई को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये रो सेकंड है तो इसमें एक फंदा हमने स्लिप करना है और बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर ये रो भी हमने पूरी करनी है। हमने राइट साइड सेकंड रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें थर्ड रो की बुनाई करनी है। तो थर्ड रो में भी हमने फर्स्ट वाला फंदा स्लिप करना है और बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। थर्ड रो रॉन्ग साइड की भी बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब आगे हमें लास्ट रो को ही रिपीट करके टू रोज और बुनने हैं और रो फोर्थ और रो फिफ्थ की हमने बुनाई पूरी करनी है। उसके बाद हम सिक्स रो बुनेंगे। रो फिफ्थ तक हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब ये सिक्स रो है और थर्ड पर्ल रो है राइट साइड से, तो इसमें हमने बटन होल बुनना है इस साइड, तो इस रो में हम बटन होल की बुनाई करेंगे। फिफ्थ रो तक हमने बुनाई कर ली थी। अब ये सिक्स रो हम बुनने जा रहे हैं। तो पहला फंदा हमने स्लिप किया, आगे हमें पर्ल ही बुनाई करते जाना है दूसरी साइड के छः फंदे बचने तक। दूसरी साइड क्योंकि हमें बटन होल बुनना है तो हमें छः फंदे बचने तक पर्ल बुनाई ही करते जाना है।
अब यहाँ तक हमने बुनाई कर ली है, इसमें आठ फंदे हैं तो दो फंदे अभी हमने बुनने हैं, फिर छः फंदे बचते हैं तो उसमें हमने बटन होल की बुनाई करनी है। अब यहाँ पे दो चार छः फंदे बच गए हैं तो आगे के दो फंदों को हमने साथ में बुनना है। और दो फंदे हमने साथ में बुने, फिर आगे हमने चार फंदों की पर्ल बुनाई करके ये रो पूरी करनी है। बटन होल का काम अभी बाकी है जो कि हम रॉन्ग साइड करेंगे। ये राइट साइड था, अब सेवेंथ रो है और ये रॉन्ग साइड है तो इसमें हमने बटन होल का काम पूरा करना है। तो यहाँ पहले हम पहला फंदा स्लिप करेंगे और आगे के तीन फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। राइट साइड में हमने एक फंदा कटाया था, रॉन्ग साइड में एक फंदा हम बढ़ाएंगे। तो इस तरह से हमें बटन होल की बुनाई करनी है। अब आगे हमें पर्ल बुनाई करते जाना है और इस रो को कंप्लीट करना है। हमने सेवेंथ रो की बुनाई पूरी कर ली है और साथ में बटन होल भी बुन लिया है। अब ये रो एट्थ है, इसमें हमने फर्स्ट फंदा स्लिप करके बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। एट्थ रो की भी बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब हम नाइन्थ रो बुनने जा रहे हैं। तो इसमें फर्स्ट फंदा हमने स्लिप करना है और बाकी फंदों को पर्ल बुनकर ये रो भी हमने पूरी करनी है। नाइन्थ रो की भी बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब आगे हमें लास्ट रो को ही रिपीट करके टू रोज़ और बुनने हैं और रो टेंथ और इलेवेंथ की बुनाई करनी है। यहाँ पे बॉर्डर की जितनी चौड़ाई आपको चाहिए उस हिसाब से बॉर्डर की चौड़ाई आप रख सकते हैं। अब इसके आगे की बुनाई हमने कैसे करनी है, पहले टू रोज़ बुनेंगे उसके बाद हम सीखेंगे। हमने रो टेंथ और रो इलेवेंथ की भी बुनाई पूरी कर ली है। इसी के साथ नेक के बॉर्डर की जो चौड़ाई है वो कंप्लीट होती है। अब इसके आगे हमें कैसे बुनना है और हमें आगे फंदे कैसे बढ़ाने हैं वो आगे हम अब सीखेंगे। अब बॉर्डर की जो चौड़ाई है आप अपने हिसाब से रखें, कम या ज़्यादा, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है। नेक की तो हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब आगे हमें फंदे बढ़ाने हैं। सबसे पहले हमें फ्रंट साइड के बॉर्डर की बुनाई करनी है। तो एक फंदा स्लिप करके सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और स्लिप किया फंदा मिलाकर आठ। तो आठ फंदे बॉर्डर के हो गए। यहाँ एक फंदा हमने बढ़ाना है, फिर आगे दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं। तो यहाँ आठ फंदे बॉर्डर के हो गए, एक फंदा हमने बढ़ाया, आगे दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं।
एक, दो। तो यहाँ दो फंदे हमने सीधे बुनकर फिर से एक फंदा हमने बढ़ाना है। फिर आगे हमने फिर से दो फंदे बुनने हैं सीधे, फिर एक फंदा बढ़ाना है। फिर से आगे हमें दो फंदे सीधे बुनने हैं, फिर एक फंदा बढ़ाना है। तो इसी तरह से हमने दो फंदों के बाद एक फंदा बढ़ाते जाना है। और जैसे हमने बॉर्डर के बाद एक फंदा बढ़ाया था, इसी तरह से हमने दूसरी साइड बॉर्डर से पहले एक फंदा बढ़ाकर फिर आठ फंदे हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। तो यहाँ लास्ट दो फंदे हमने बुने हैं और बॉर्डर के फंदे बच गए हैं। तो यहाँ एक फंदा हम बढ़ाएंगे, फिर आठ फंदे हमने बॉर्डर के पर्ल ही बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। तो इस रो की भी बुनाई हमने पूरी कर ली है। बारहवीं रो या ट्वेल्थ रो तक हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब ये थर्टीन्थ रो है या तेरहवीं रो है। तो इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करके बाकी फंदों को हमने पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। जो फंदे हमने बढ़ाए थे उन्हें भी हमने पर्ल ही बुनना है। थर्टीन रो भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अब टोटल फंदे 107 या 107 हो गए हैं। पहले 76 या छिहत्तर फंदे थे, फिर हमने बारहवीं रो में फंदे बढ़ाए तो 31 फंदे बढ़कर 107 या 107 फंदे हो गए हैं। थर्टीन रो हमने बुन लिया है। अभी फोर्टीन रो है तो इसमें एक फंदा स्लिप करके आगे सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। तो पहले हम बॉर्डर की बुनाई पूरी करेंगे। तो इसमें दो, चार, छः और आठ फंदे हमने बॉर्डर के रखे। आगे हमने सीधी ही बुनाई करते जाना है दूसरी साइड के आठ फंदे बचने तक। फिर उन आठ फंदों को हमने पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। फोर्टीन रो भी हमने बुन लिया है। अभी रॉन्ग साइड है और फिफ्टीन रो है। तो इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करके बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है।
फिफ्टींथ रो भी हमने पूरा कर लिया है। अब हमें लास्ट के टू रोज़ को ही रिपीट करके फोर रोज़ और बुनने हैं और रो सिक्सटीन से लेकर रो नाइनटीन तक की बुनाई पूरी करनी है, फिर उसके आगे की बुनाई हम करेंगे। Friends, हमने नेक के बॉर्डर की बुनाई करने के बाद आगे एट रोज़ कंप्लीट कर लिए हैं राइट और रॉन्ग साइड मिलाकर। यहाँ बॉर्डर की बुनाई की हमने, फिर राइट साइड से आप काउंट करें तो चार पर्ल रोज़ हमने बुन लिए हैं। तो इसके आगे जो आपको ये टू पर्ल रोज़ दिख रहे हैं वो लाइन हमने इसमें बुननी है। तो हमने एक फंदा स्लिप करके सारे फंदे पर्ल बुनकर ये रो हमने पूरी करनी है। हमने बीसवीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब ये रॉन्ग साइड है और इक्कीसवीं रो है, तो इसमें हमने एक फंदा स्लिप करके बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। Friends, हमने इक्कीसवीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें लास्ट रो को ही रिपीट करके टू रोज और बुनने हैं और बाईसवीं और तेईसवीं रो की बुनाई पूरी करनी है। तेईसवीं रो तक हमने बुनाई पूरी कर ली है और राइट साइड से देखें तो आप ये टू पर रोज़ की बुनाई हमने इसी तरह से कर ली है। अब आगे हमें फंदे बढ़ाने हैं। जैसे हमने पहले ट्वेल्थ रो में फंदे बढ़ाए थे उसी तरह से हमने इस रो में भी फंदे बढ़ाने हैं। ये राइट साइड है और चौबीसवीं रो है और इस रो में हमें फिर से फंदे बढ़ाने। सबसे पहले हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे तो एक फंदा हमने स्लिप किया, सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। अब सात फंदे हमने पर्ल बुनने के बाद एक फंदा यहाँ पे बढ़ाना है। जैसे हमने बारहवीं रो में फंदे बढ़ाए थे उसी तरह से इस रो में भी फंदे बढ़ाने हैं। फिर दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं, फिर से यहाँ एक फंदा बढ़ाना है, फिर से आगे दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं और एक फंदा बढ़ाना है। इसी तरह से हमने फंदे बढ़ाते जाने हैं और लास्ट में एक फंदा उसको सीधा बुनकर हमने एक फंदा फिर से बढ़ाकर और आठ फंदे पर्ल बुनकर हमने इस रो की बुनाई पूरी करनी है। हमने चौबीसवीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब ये पच्चीसवीं रो है और रॉन्ग साइड है, तो इसमें हमने एक फंदा स्लिप करना है और बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर ये रो हमने पूरी करनी है।
Friends, हमने 25वीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब टोटल फंदे हो गए एक सौ चौवन या 154। पहले 107 फंदे थे, 47 फंदे मिलाकर एक सौ चौवन या 154 फंदे हो गए हैं। फ्रेंड्स, अब इसके आगे हमें चौदहवीं रो से लेकर तेईसवीं रो तक की बुनाई को रिपीट करके हमें रो 26 से लेकर रो 35 तक की बुनाई पूरी करनी है। तो हमने यहाँ पे टेन रोज़ कंप्लीट कर ली हैं। जैसे हमने चौदहवीं रो से तेईसवीं रो तक बुनाई की थी, वैसे ही हमने यहाँ तक की बुनाई भी पूरी कर ली है और पैंतीसवीं रो तक हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब इसके आगे की बुनाई हमें करनी है और फ्रिल की बुनाई करना सीखना है। तो यहाँ तक तो हमने बुनाई कर ली है और साथ में हमने बटन होल भी बुनना है, याद रखिएगा। हमने पहला बटन होल बुना, फिर दसवीं पर्लो में हमने दूसरा बटन होल यहाँ बुना है, राइट साइड से दसवीं पर्लो में, याद रखिएगा। और इसका जो डिस्टेंस है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब यहाँ पे हमने पहले नेक की बुनाई की, फिर फंदे बढ़ाए, फिर इतनी बुनाई करने के बाद फिर से हमने फंदे बढ़ाए। तो अभी तक एक सौ चौवन फंदे हो गए हैं। यहाँ तक हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब इसके आगे हमने फ्रिल की बुनाई करना सीखना है और आगे इसके फंदे भी हम बढ़ाएंगे वो बाद में। पहले हम फ्रिल की बुनाई करेंगे, फिर बाद में हम फंदे बढ़ाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फ्रिल की बुनाई कैसे करनी है इस रो से हम सीखेंगे और वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। पैंतीसवीं रो तक हमने बुनाई पूरी कर ली थी। अब ये छत्तीसवीं रो है और राइट साइड है, तो इस रो से हम फ्रिल की बुनाई करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हमें बॉर्डर की बुनाई करनी है। तो एक फंदा स्लिप करके सात फंदे हमने पहले पर्ल बुनने हैं। बॉर्डर की हमने बुनाई कर ली है। अब इसमें आप देख सकते हैं हमने फ्रिल की कैसे बुनाई की है। ये बिल्कुल आप इसकी शेप आप देख सकते हैं, बिल्कुल तिकोनी शेप में हमें इसको बुनना है। तो हमें हर रो में फंदे बढ़ाते जाने हैं। तो कैसे इसकी बुनाई करनी है वही हम इसमें सीखेंगे और आप वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले हमने तीन फंदे जो हैं वो पर्ल बुने। अब तीन फंदे पर्ल बुनने के बाद हमने यहाँ एक फंदा बढ़ाना है। याद रखिएगा, बॉर्डर बुनने के बाद तीन फंदे हमने पर्ल बुने, फिर एक फंदा हमने यहाँ पे सीधा बुनना है, फिर से यहाँ एक फंदा बढ़ाएंगे। तो जो ये एक फंदा हमने बीच में सीधा बुना है उसके आसपास हमने दो फंदे बढ़ाए हैं। फिर से हमने फंदा आगे लाकर चार फंदे हमने पर्ल बुने हैं। पहले हमने तीन फंदे पर्ल बुने, फिर हमने दो फंदे बढ़ाए और बीच में एक फंदा हमने सीधा बुना। तो यहाँ चार फंदे पर्ल बुनने के बाद एक फंदा बढ़ाया, फिर एक फंदा हमने सीधा बुना, फिर एक फंदा यहाँ हमने बढ़ा लिया, फिर से हमने चार फंदे पर्ल बुनने हैं।
फिर यहाँ एक फंदा हमने बढ़ाना है, फिर बीच में एक फंदा हमने सीधा बुनना है और एक फंदा हमने बढ़ाना है। जो बढ़ाए हुए फंदे हैं उन्हीं फंदों के आसपास हमने हर बार फंदे बढ़ाने हैं और जो ये पर्ल हम फंदे जो बुन रहे हैं वो ऐसे ही रहेंगे, जैसे चार फंदे हैं तो चार फंदे ही रहेंगे। तो इसी तरह से हमने आगे बुनाई करते जाना है और चार फंदों के बाद हमने एक फंदा बढ़ाना है और एक फंदा सीधा बुनना है और एक फंदा बढ़ाना है। अब यहाँ दूसरी साइड हम आ गए हैं, एक फंदा हमने बढ़ाया, बीच का एक फंदा सीधा बुना, फिर यहाँ भी हमने एक फंदा बढ़ाया, फिर यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, आठ फंदे ये बॉर्डर के हो गए और यहाँ चार फंदे बच रहे हैं। तो इन चार फंदों को हमने पर्ल ही बुनना है, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमने पर्ल बुने। फिर अब यहाँ बॉर्डर के फंदे बचते हैं आठ फंदे, तो इन्हें पर्ल बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। छत्तीसवीं रो राइट साइड की बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब ये सैंतीसवीं रो है, तो सैंतीसवीं रो को हमने कैसे बुनना है वीडियो ध्यान से देखिएगा। अब ये रॉन्ग साइड है तो सबसे पहले हमने बॉर्डर की बुनाई करनी है। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, तो दो, चार, छः और आठ, आठ फंदे बॉर्डर के हो गए। तो यहाँ पे हमने चार फंदे राइट साइड से पहले पर्ल बुने थे, तो इन चार फंदों को हमने रॉन्ग साइड से वैसे ही बुनने वो जैसे हैं। तो हमने चार फंदे सीधे बुनने, दो, तीन और ये चार, तो चार फंदे हमने सीधे बुनने, फंदे जैसे हमने वैसे ही बुनाई करनी है। फिर यहाँ पे जो तीन फंदे थे जिसमें एक दो फंदे हमने बढ़ाए थे, बीच में एक फंदा सीधा था, उन्हें हमने पर्ल ही बुनना है। बढ़ाए फंदों को भी हमने पर्ल बुनना है, एक और बीच में जो सीधा फंदा था दो और ये तीन। तो जो ये तीन फंदे हैं वो फ्रिल के हैं, तो हर बार इन्हीं के आसपास फंदे बढ़ेंगे। अब आगे चार फंदे हमने सीधे बुनने हैं जो कि हमने राइट साइड से पर्ल बुने थे। फिर से यहाँ पे तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं, एक और ये बीच का एक फंदा और ये बड़ा इस साइड एक फंदा, तीन फंदे। फिर आगे हमने चार फंदे सीधे बुनने हैं। याद रखिएगा ये रॉन्ग साइड की हम बुनाई कर रहे हैं। तो इसी तरह से आगे बुनाई करते जाना है। फिर लास्ट के तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं और बॉर्डर के जो आठ फंदे हैं उन्हें पर्ल बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। हमने रॉन्ग साइड सैंतीसवीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब हम राइट साइड में आ गए हैं और अड़तीसवीं रो हमें बुनना है। हम अभी तक फ्रिल के लिए एक बार फंदे बढ़ा चुके हैं, अब हमें इस रो में दूसरी बार फंदे बढ़ाने हैं। तो इसमें हमने सबसे पहले बॉर्डर की बुनाई करनी है। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है और सात फंदे हमने पर्ल बुने। तो एक फंदा स्लिप किया, उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। तो बॉर्डर के ये आठ फंदे हमने बुन लिए हैं। अब आगे के जो तीन फंदे पर्ल थे उन्हें पर्ल ही हमने बुनना है। तीन फंदे पर्ल बुनने के बाद यहाँ जो तीन फंदे हैं उसके आसपास हमने एक एक फंदा बढ़ाना है। पहले एक फंदे के आसपास हमने फंदे बढ़ाए थे और यहाँ पे अब हम तीन फंदों के आसपास फंदे बढ़ाएंगे। एक फंदा बढ़ाया, फिर तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं, फिर यहाँ इस साइड एक फंदा हम बढ़ाएंगे। तो इस तरह से फंदे बढ़ाते जाएंगे और इसकी तिकोनी शेप आती जाएगी। तो यहाँ आगे चार फंदे हमने पर्ल बुनने हैं, फिर एक फंदा आगे बढ़ाना है। तो वी शेप हम इसी तरह से देंगे। यहाँ एक फंदा बढ़ाकर तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं। तो यहाँ एक, दो, तीन फंदे हमने सीधे बुने, उसके बाद यहाँ फिर से एक फंदा बढ़ाना है, फिर आगे चार फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। अब आगे भी हमें इसी तरह से बुनाई करते जाना है और दूसरी साइड के पहले चार फंदे हमने पर्ल बुनने हैं, फिर बचे बॉर्डर के आठ फंदे हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। अड़तीसवीं रो की भी हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब ये उनचालीसवीं रो है और रॉन्ग साइड है। तो इसमें हमने सैंतीसवीं रो की बुनाई जैसे की थी वैसे ही करनी है। तो सबसे पहले हमने बॉर्डर के फंदे बुनने हैं। बॉर्डर के फंदे बुन लेने के बाद हमने आगे के चार फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन और ये चार। अब चार फंदे सीधे बुनने के बाद आगे जो हमने फंदे बढ़ाए थे दोनों साइड बीच में तीन फंदे मिलाकर पांच फंदे हो जाते हैं। तो इन पांच फंदों को अपने पर्ली बुनना है, रॉन्ग साइड है ये। फिर आगे हमने चार फंदे सीधे बुनने हैं। अब चार फंदे सीधे बुनकर आगे पांच फंदे हमें फिर से पर्ल बुनने हैं। तो इसी तरह से हमें बुनाई करते जाना है और लास्ट में तीन फंदे सीधे बुनने हैं और बचे बॉर्डर के आठ फंदे पर्ल बुनकर हमने ये रो भी पूरी करनी है।
हमने रॉन्ग साइड उनचालीसवीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें आगे फ्रिल की बुनाई इसी तरह से करते जाना है। जैसे हमने फर्स्ट फ्रिल रो में एक फंदे के आसपास फंदे बढ़ाए थे, दो फंदे। उसके बाद दूसरी फ्रिल रो में हमने तीन फंदों के आसपास फंदे बढ़ाए तो पांच फंदे हो गए हैं फ्रिल के। तो इसी तरह से आपको फ्रिल की जितनी चौड़ाई और लंबाई चाहिए उस हिसाब से आप बुन सकते हैं। हमने फ्रिल के फंदे पंद्रह होने तक बुनाई करते जाना है और फंदे बढ़ाते जाने हैं। जो फ्रिल की लंबाई है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। इसमें मुझे फ्रिल की थोड़ी लंबाई ज़्यादा रखनी थी तो मैंने पंद्रह फंदे होने तक फंदे बढ़ाए हैं। मैंने फ्रिल की बुनाई पूरी कर ली है और अब फ्रिल के फंदे हम बाइंड ऑफ करेंगे और गोलाई में इसको शेप देंगे। तो यहाँ पे एक बार फ्रिल के फंदे काउंट कर लेते हैं। इसमें दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह और एक पंद्रह। तो पंद्रह फ्रिल के फंदे होने तक मैंने इसकी बुनाई की है। अब जैसे इसमें फ्रिल की बुनाई पूरी होने के बाद इसमें गोलाई में इसको शेप दिया है तो इसी तरह से हम गोलाई में इसको शेप देंगे। तो इसके लिए मैं क्रोशिया से फंदे बाइंड ऑफ करूंगी। इसमें दो तरीके, आप चाहे तो क्रोशिया से फंदे बाइंड ऑफ करें या इसी नीडल से आप फंदे बाइंड ऑफ कर सकते हैं। दोनों ही मेथड से आज फंदे हम बाइंड ऑफ करना सीखेंगे। पहले हम क्रोशिया से फंदे बाइंड ऑफ करना सीखेंगे, फिर बाद में हम नीडल से भी फंदे बाइंड ऑफ करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है, फिर सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। बॉर्डर के फंदे बुन लेने के बाद आगे के तीन फंदे हमने पर्ल बुनने हैं, एक, दो और ये तीन। अब तीन फंदे हमने पर्ल बुने हैं तो इसमें पंद्रह फंदे हैं, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह और एक पंद्रह। तो पंद्रह फंदे होने तक हमने वी शेप में फ्रिल की बुनाई को कंप्लीट किया था। तो पंद्रह फंदों को हमने अब बाइंड ऑफ करना है, लास्ट में एक ही फंदा बचेगा और फंदे बराबर हो जाएंगे। एक सौ चौवन फंदों से हमने शुरुआत की थी तो एक सौ चौवन फंदे ही रह जाएंगे। तो यहाँ पे हम एक फंदा इस तरह से हमने क्रोशिया से बुनना है, फिर हमने दूसरा फंदा आगे का बुनना है। अब इस तरह से बुनाई करने के बाद दो फंदों का एक फंदा करना है, फिर आगे का एक फंदा हमने बुनना है। इस तरह से फंदे हमने बाइंड ऑफ करते जाना है। तो हमने सारे फंदे बाइंड ऑफ करने हैं और बचा एक फंदा उसे हमने रखना है।
लास्ट का फंदा भी हमने बाइंड ऑफ कर लिया और बचा एक फंदा इसको हम निडल में ले लेंगे। हमने यहाँ पे बीच में एक फंदा सीधा बुना था, वही फंदा ये रह गया, तो बराबर फंदे हो जाएंगे। इसी तरह से आगे अब जो हमने चार फंदे पर्ल बुने थे उन्हें हमने पर्ल बुनना है और फंदे इसी तरह से फ्रिल वाले हमने बाइंड ऑफ करते जाने हैं। तो यहाँ पे आगे हम चार फंदे, एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे पर्ल बुने। फिर से आगे के पंद्रह फंदे हमने बाइंड ऑफ करने हैं और बचा एक फंदा निडल में लेकर आगे बुनाई कंटिन्यू करनी है। यहाँ तक कि सारे फ्रिल हमने बाइंड ऑफ कर लिए हैं। अब बचा लास्ट का एक ही फ्रिल जिसको हम निडल से बाइंड ऑफ करेंगे। अभी तक हमने क्रोशिया से फंदे बाइंड ऑफ किए थे, अब हम निडल से बाइंड ऑफ करना सीखेंगे। अब यहाँ तक हमने बुनाई कर ली है। अब यहाँ एक फंदा हमने बुना, दूसरा फंदा बुना और एक फंदे से दूसरा फंदा हमने ऐसे बाइंड ऑफ करना है। बहुत ही ईजी मेथड है, आपको जो भी मेथड कंफर्टेबल लगता है उस मेथड से आप फंदे बाइंड ऑफ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम निडल से फंदे बाइंड ऑफ कर रहे हैं। सारे फंदे बाइंड ऑफ करने के बाद फिर आगे की हम बुनाई करेंगे। हमने फ्रिल के सारे फंदे बाइंड ऑफ कर लिए हैं, बचा एक फंदा रख लेंगे। फिर आगे के चार फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। फिर बचे बॉर्डर के आठ फंदों को भी पर्ल बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। इस रो की भी बुनाई हमने पूरी कर ली है और फ्रिल के फंदे हम बाइंड ऑफ कर चुके हैं। और इसमें आप देख सकते हैं फ्रिल की गोलाई में कैसी शेप आ रही है। राइट साइड की तो हमने बुनाई पूरी कर ली है, अब हमें रॉन्ग साइड बुनना है। तो रॉन्ग साइड सारे फंदे हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। एक सौ चौवन फंदे थे तो एक सौ चौवन फंदे ही अब रह गए हैं। तो इन फंदों को हमने पर्ल ही बुनकर हमने ये रो भी पूरी करनी है।
रॉन्ग साइड भी हमने बुन लिया है। अब हम राइट साइड आ गए हैं। तो इस रो में हम फिर से फंदे बढ़ाएंगे। अभी तक एक सौ चौवन फंदे थे, जैसे हमने पहले यहाँ फंदे बढ़ाए दो बार, वैसे ही हमने इस रो में भी फंदे बढ़ाने हैं। तो सबसे पहले हम बॉर्डर बुनेंगे। एक फंदा हमने स्लिप किया, उसके बाद सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। सात फंदे हमने पर्ल बुने तो बॉर्डर की बुनाई करने के बाद एक फंदा हमने यहाँ बढ़ाना है। फिर आगे हमने दो फंदे सीधे बुनने हैं। फिर आगे एक फंदा बढ़ाएंगे, फिर दो फंदे हमने फिर से सीधे बुनने हैं, फिर से हम एक फंदा बढ़ाएंगे। तो इसी तरह से दो फंदों के बाद हमें एक एक फंदा बढ़ाते जाना है और बॉर्डर से पहले भी हमने एक फंदा बढ़ाना है। फिर बॉर्डर के आठ फंदे पर्ल बुनकर हमने ये रो भी पूरी करनी है। राइट साइड हमने बुन लिया है, अब हमें रॉन्ग साइड बुनना है। तो रॉन्ग साइड में हमने फर्स्ट फंदा स्लिप करना है और बाकी बचे फंदे हमने पर्ली बुनकर ये रो भी पूरी करनी है। रॉन्ग साइड भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी तक एक सौ चौवन या एक सौ चौवन फंदे थे, राइट साइड में हमने सेवेंटी या सत्तरी फंदे बढ़ा लिए हैं, तो दो सौ चौबीस या दो सौ चौबीस फंदे हो गए हैं। अब हमें राइट साइड की बुनाई करनी है। तो इसमें पहले हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है, फिर बॉर्डर के सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं।
बॉर्डर की बुनाई करने के बाद आगे हमें सीधी ही बुनाई करते जाना है दूसरी साइड के बॉर्डर तक। फिर दूसरी साइड के बॉर्डर के बचे आठ फंदों को पर्ल ही बुनकर हमने ये रो भी पूरी करनी है। राइट साइड की हमने बुनाई पूरी कर ली है, अब हमें रॉन्ग साइड बुनना है। तो इसमें फर्स्ट फंदा हमने स्लिप करना है और बाकी बचे फंदे हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। यहाँ तक हमने बुनाई पूरी कर ली है और टोटल 224 या 224 फंदे हैं। अब इसके आगे हमें फंदों को अलग अलग डिवाइड करना है, क्योंकि फ्रंट, बैक और शोल्डर के पार्ट्स को अभी हमने अलग करना है और स्लीव की बुनाई करनी है। फिर बाद में हम फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़कर आगे इसकी लंबाई पूरी करेंगे। अब हम आगे फंदों को कैसे डिवाइड करेंगे और कितने कितने फंदे हमने डिवाइड करने हैं वही सीखेंगे। दोनों कार्डिगन्स की आर्महोल की कटिंग कितनी होनी चाहिए वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया है। Friends, मैंने फंदे डिवाइड कर लिए हैं और मार्कर भी लगा लिया है। तो फंदे कैसे डिवाइड किए हैं वो आगे हम जानेंगे। तो यहाँ पे मैंने फ्रंट, बैक और शोल्डर के पार्ट को अलग अलग डिवाइड करके इसमें मार्कर भी लगा लिया है। तो यहाँ जो टोटल फंदे हैं वो 224 फंदे हैं। तो उसमें फ्रंट साइड में बॉर्डर को मिलाकर बत्तीस बत्तीस फंदे रखने हैं। फिर शोल्डर पार्ट में दोनों साइड यहाँ पचास पचास फंदे मैंने रखे। फिर बैक साइड में साठ फंदे रखने हैं। तो टोटल मिला के 224 फंदे हो गए हैं। हमने फ्रंट, बैक और शोल्डर के पार्ट को अलग अलग डिवाइड कर लिया है। अब हमें शोल्डर के फंदों को अलग करके स्लीव की बुनाई करनी है। पहले हम एक साइड ये स्लीव की बुनाई पूरी करेंगे, फिर दूसरा साइड हम बुनेंगे और बाद में हम फ्रंट और बैक पार्ट को भी जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है और आगे सात फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। बॉर्डर की बुनाई करने के बाद आगे चौबीस फंदे हमने सीधे बुनने हैं। तो मिलाकर बत्तीस फंदे फ्रंट साइड के हो जाएंगे। हमने फ्रंट साइड के बत्तीस फंदों की बुनाई कर ली है। अब हमें शोल्डर के फंदे बुनने हैं। तो यहाँ पे मार्कर लगाकर शोल्डर के हमें फिफ्टी फंदों की सीधी बुनाई करनी है।
पचास फंदों की हमने सीधी बुनाई कर ली है। अब हम बैक आएंगे क्योंकि हमें आगे स्लीव की बुनाई पूरी करनी है, फिर बाद में हम फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ेंगे। तो यहीं से हम बैक आकर स्लीव की बुनाई को कंटिन्यू करेंगे। तो ये रॉन्ग साइड है और इसको रोज़ सेकंड हम काउंट करेंगे। तो इसको हमने पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। ये रॉन्ग साइड है और इसको सेकंड रो काउंट करेंगे और इसकी पर्ल बुनाई करके हमने ये रो पूरी करनी है। तो पचास फंदों को हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। रॉन्ग साइड सेकंड रो की बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब हमें बैक आना है और ये रो थर्ड है और स्लीव की बुनाई को कंटिन्यू करना है। तो सारे फंदे हमने सीधे ही बुनकर ये रो हमने पूरी करनी है। रो थर्ड की बुनाई पूरी हो गई। अब ये रो फोर्थ है, सारे फंदे हमने पर्ल ही बुनकर ये रो भी पूरी करनी है। रॉन्ग साइड फोर्थ रो भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमें लास्ट के टू रोज़ को ही रिपीट करके आगे फोर रोज़ और बुनने हैं और फिफ्थ रो से लेकर एट्थ रो की बुनाई पूरी करनी है। तो जिस तरह से हमने इस कार्डिगन में स्लीव की बुनाई की है फ्रिल के साथ, उसी तरह से हम स्लीव की बुनाई करना सीखेंगे। अब स्लीव की बुनाई कैसे करनी है आगे वीडियो में यही हम सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप। एट रोज़ की हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब ये नाइन्थ रो है और इस रो में हम फंदे घटाएंगे। दोनों साइड हम एक एक फंदा घटाएंगे। तो ये नाइन्थ रो है और राइट साइड है और यहाँ पे हम फंदे घटाने जा रहे हैं। तो यहाँ सबसे पहला फंदा उसकी हम सीधी बुनाई करेंगे, फिर आगे के जो दो फंदे हैं इन दो फंदों को हमने साथ में बुनकर यहाँ एक फंदा घटाना है। अब आगे हमें सीधी ही बुनाई करते जाना है लास्ट के तीन फंदे बचने तक।
यहाँ तक हमने बुनाई कर ली है। अब यहाँ तीन फंदे बच गए हैं, तो पहले जो दो फंदे उन दो फंदों का हमने एक फंदा करना है, फिर लास्ट का बचा एक फंदा सीधा बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। तो इस रो में हमने दो फंदे घटा लिए हैं। अब हम रॉन्ग साइड बुनेंगे जो कि टेंथ रो है, तो इसकी हमने पर्ल बुनाई करके ये रो पूरी करनी है। तो अड़तालीस फंदे बच गए हैं, तो अड़तालीस फंदों को हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। हमने दसवीं रो की भी बुनाई पूरी कर ली है। हमने नाइन्थ रो में एक एक फंदा घटा लिया है। अब इसके आगे हमें इसी तरह से बुनाई करते जाना है और हर फिफ्थ रो राइट साइड में हमने दो फंदे घटाने हैं और तब तक हमें फंदे घटाते जाने हैं जब तक कि अड़तीस या थर्टी एट फंदे बच नहीं जाते। उसके बाद हम इसके आगे की बुनाई करेंगे, फिर आगे फ्रिल बुनेंगे, फिर बॉर्डर की बुनाई करके स्लीव की बुनाई को हम कंप्लीट करेंगे। हमने थर्टी एट या अड़तीस फंदे बचने तक फंदे घटाए और इसकी बुनाई यहाँ तक कंप्लीट हो गई है। एक साल से बड़े और तीन साल तक के बच्चों के नाप के हिसाब से इसकी लंबाई पूरी हो गई है। अब आगे फ्रिल और इसकी बॉर्डर की बुनाई बाकी है। उससे पहले हम टू पर्लोस बुनेंगे, फिर हम इसके फ्रिल की बुनाई करने के बाद फिर बॉर्डर की बुनाई करेंगे। यहाँ तक इसकी लंबाई हमने पूरी कर ली है। अब आगे बढ़ने से पहले हम एक बार इसकी लेंथ देख लेते हैं। अब नेक से इसकी लेंथ देखें तो हमने लगभग इसको बारह इंच बुन लिया है। अब इसके आगे हमें फ्रिल बुनना है और बॉर्डर की बुनाई करनी है। स्लीव की कटाई हमने कैसे की है वो तो हमने जान ही लिया, एक बार फिर से जान लेते हैं। सबसे पहले हमने नौवीं रो में दो फंदे घटाए, फिर उसके बाद हर फिफ्थ रो में हम दो दो फंदे घटाते आए, तो थर्टी एट या अड़तीस फंदे रह गए हैं। एक बार काउंट कर लेते हैं, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अट्ठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस छत्तीस और ये दो अड़तीस। तो अड़तीस फंदे बचने तक हमने कटाई की। उसके बाद हमने फोर रोज़ की बुनाई पूरी कर ली है। फोर रोज़ बुनने के बाद फिर आगे हम अब पर्ल बुनाई करेंगे। तो इस रो में भी हम दो फंदे अभी घटाएंगे। तो जो ये पर्ल वाली टू रोज़ की बुनाई है राइट साइड से वो पूरी करनी है। तो फोर रोज़ हमने पर्ल के बुनने हैं बाकी। तो इस रो में हमने पहला फंदा पर्ल बुनना है, उसके बाद दो फंदों का हमने एक फंदा करके पर्ल बुनना है। तो दो फंदे यहाँ साथ बुनकर एक फंदा कटा लिया। अब आगे पर्ल बुनाई करते जाना है दूसरी साइड के तीन फंदे बचने तक। अभी हमने दूसरी साइड भी फंदा घटाना बाकी है। तो यहाँ तीन फंदे रह गए हैं, तो आगे के दो फंदों का हमने एक फंदा करना है। लास्ट का बचा फंदा हमने पर्ल बुनकर ये रो भी पूरी कर ली है। अब हमें रॉन्ग साइड बुनना है, तो इसमें सारे फंदे हमने पर्ल बुनकर ये रो भी पूरी करनी है। पहले थर्टी एट फंदे थे, अब थर्टी सिक्स या छत्तीस फंदे रह गए हैं।
रॉन्ग साइड की हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब लास्ट रो को ही रिपीट करके टू रोज़ हमने और बुनने हैं। टू रोज़ बुनने के बाद फिर हम आगे फ्रिल की बुनाई करेंगे। पर्ल रोज़ हमने बुनकर कंप्लीट कर लिए हैं। अब इसके आगे हमें फ्रिल बुनना है। फ्रिल की बुनाई करना तो हमने सीख लिया था, एक बार फिर से फ्रिल की बुनाई कैसे करनी है इसमें भी सीख लेते हैं। अब ये राइट साइड है, यहीं से इसकी बुनाई करेंगे। तो सबसे पहले हमने तीन फंदे पर्ल बुनने हैं। तीन फंदे पर्ल बुनने के बाद यहाँ पे एक फंदा हम बढ़ाएंगे, फिर एक फंदा हमने बीच में सीधा बुनना है, फिर इसके आगे एक फंदा बढ़ाएंगे। तो एक फंदे के आसपास हमने दो फंदे बढ़ा लिए। फिर आगे चार फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। चार फंदे पर्ल बुनने के बाद एक फंदा हमने यहाँ बढ़ाना है, फिर बीच में एक फंदा हमने सीधा बुनना है और दूसरी साइड भी एक फंदा बढ़ाना है। फिर आगे चार फंदे फिर से हमने पर्ल बुनने हैं। तो इसी तरह से आगे हमें बुनाई करते जाना है। फिर दूसरी साइड लास्ट में दो फंदे बचेंगे, उन्हें पर्ल बुनकर ये रो हमने पूरी करनी है। राइट साइड की हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें रॉन्ग साइड बुनना है। रॉन्ग साइड हमें उसी तरह से बुनना है जैसे हमने फ्रिल की बुनाई में बुना था। तो इसमें आगे के जो दो फंदे हमने राइट साइड से पर्ल बुने थे उन्हें हमने इस साइड से सीधा बुनना है। फिर यहाँ आगे लाकर यहाँ जो तीन फंदे, दो फंदे हमने जो बढ़ाए हैं और बीच का एक फंदा उसे हमने पर्ल बुनना है। फिर आगे के चार फंदे हमने सीधे बुनने हैं, फिर तीन फंदे हमने पर्ल बुनने हैं। इसी तरह से आगे बुनाई करते जाना है। फिर लास्ट के बचे तीन फंदों को हमने सीधा बुनकर ये रो पूरी करनी है। हमने फ्रिल की बुनाई कैसे करनी है वो सीख लिया है, इससे पहले भी हमने सीखा है। तो आगे भी इसी तरह से हम फ्रिल के फंदे बढ़ाते जाएंगे और नौ फंदे होने तक हमें फ्रिल की बुनाई करते जाना है। आपको फ्रिल की जो लंबाई है जितनी रखनी है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हम फ्रिल के फंदे बढ़ाते आए और नौ फंदे होने तक हमने फ्रिल की लंबाई पूरी कर ली है। अब हम फ्रिल के फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। तो इसमें हम निडल से ही फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। सबसे पहले जो तीन फंदे हैं उन्हें हमने पर्ल बुनना है। तो तीन फंदों की पहले हम पर्ल बुनाई करेंगे। फिर आगे जो फ्रिल के नौ फंदे हैं इनको हमने एक एक करके बाइंड ऑफ करते जाना है। अब इसमें नौ फंदे होने तक हमने इसकी बुनाई की है और इसको तिकोनी शेप दी है। अब इसके फंदे हम बाइंड ऑफ करेंगे और इसको गोलाई में हमने शेप देनी है।
हमने राइट साइड की बुनाई पूरी कर ली है और फ्रिल के सारे फंदे हम बाइंड ऑफ कर चुके हैं। अब हम रॉन्ग साइड बुनेंगे। छत्तीस फंदों से हमने शुरुआत की थी फ्रिल की बुनाई करने से पहले, छत्तीस फंदे ही रह गए हैं। अब इन छत्तीस फंदों की पर्ल बुनाई करके हमने ये रो पूरी करनी है। रॉन्ग साइड भी हमने बुन लिया है और साथ ही फ्रिल की बुनाई भी पूरी हो गई है। फ्रिल की तो बुनाई हमने कर ली है, अब आगे हमने बॉर्डर बुनना बाकी है। तो जो बॉर्डर की बुनाई है उसको हम टेन नंबर की निडल से करेंगे। इसके लिए पतली निडल मैं यूज़ कर रही हूँ ताकि बॉर्डर ज़्यादा लूज़ ना हो। अभी तक हम नाइन नंबर की निडल यूज़ कर रहे थे, अब मैं टेन नंबर की सर्कुलर निडल यूज़ कर रही हूँ जो कि three point two five M M की है। तो इसके आगे की बुनाई हम टेन नंबर की निडल से ही करेंगे। तो थर्टी सिक्स फंदों को आप पर्ल बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। राइट साइड की भी हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब इसी रो को ही रिपीट करके आगे हमें बुनाई करते जाना है और तब तक इसकी बुनाई करते जाना है जब तक कि बॉर्डर की लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। बॉर्डर की लेंथ आपको जितनी बुननी है अपने हिसाब से आप बुन सकते हैं। बॉर्डर की बुनाई भी पूरी हो गई है और इसकी जो लेंथ है आप अपने अकॉर्डिंग ही रखिएगा। बॉर्डर की बुनाई तो कंप्लीट हो गई है। अब इसके फंदे हम बाइंड ऑफ करेंगे और याद रखिएगा मैं फंदे बाइंड ऑफ कर रही हूँ रॉन्ग साइड से। तो यहाँ पे आगे के जो दो फंदे हैं उन्हें हमने साथ में बुनना है। दो फंदों का हमने पहले एक फंदा करना है, फिर बचा एक फंदा, फिर दो फंदों को साथ में मिलाकर एक फंदा करना है। इसी तरह से हमने फंदे बाइंड ऑफ करते जाना है। याद रखिएगा थोड़े हल्के हाथों से आप फंदे बाइंड ऑफ करें।
सारे फंदे हम बाइंड ऑफ कर चुके हैं। इसी के साथ स्लीव की बुनाई कंप्लीट होती है। अब इस स्लीव को सीलने के लिए जितने यार्न की हमें ज़रूरत है उतनी कट कर लेंगे और यार्न को अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। एक साइड की स्लीव की बुनाई पूरी हो गई है। अब एक साइड के फ्रंट और बैक को जोड़कर दूसरे साइड की हमने स्लीव की बुनाई करना बाकी है। एक साइड की स्लीव की तो हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब आगे बढ़ने से पहले एक बार स्लीव की लेंथ चेक कर लेते हैं, फिर आगे दूसरे साइड की स्लीव की भी बुनाई करेंगे। हमने एक साइड की स्लीव की बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें फ्रंट और बैक पार्ट को यहाँ जोड़ना है। तो यहाँ पे यार्न लेकर हम पहले फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ेंगे, फिर बाद में दूसरी साइड की स्लीव की बुनाई करेंगे। अब हमने फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ना है तो बीच में हम दो फंदे बढ़ाएंगे। तो उससे पहले हम सेम कलर की यार्न लेकर यहाँ पे अच्छे से सिक्योर कर लेंगे, फिर आगे की बुनाई करेंगे। तो यहाँ सेम कलर की यार्न हम लेंगे और यहाँ पे इसको अच्छे से सिक्योर कर लेते हैं। यहाँ इसको अच्छे से हमें बांध लेना है। यहाँ यार्न सिक्योर करने के बाद आगे हमें दो फंदे बढ़ाने हैं। बीच में ऐसे हम दो फंदे बढ़ा लेंगे, फिर बैक साइड के साठ फंदे हम सीधे बुनते जाएंगे। तो यहाँ पे हम दो फंदे बढ़ाएंगे, एक और ये दो। दो फंदे हमने बढ़ा लिए हैं। अब आगे बैक साइड की हम बुनाई करेंगे। तो बैक साइड के जो साठ फंदे हैं उन्हें हमें सीधा बुनना है। एक साइड का फ्रंट और बैक पार्ट हमने जोड़ लिया है। अब आगे शोल्डर के फंदे हैं, तो शोल्डर के 50 फंदों को हमने सीधा बुनना है और आगे स्लीव की बुनाई पूरी करनी है, जैसे हमने एक साइड की स्लीव की बुनाई की थी। बैक साइड के हमने साठ फंदे बुन लिए हैं। अब यहाँ मार्कर लगाकर आगे पचास फंदे हमने सीधे बुनकर ये रो पूरी करनी है। हमने पचास फंदों की सीधी बुनाई की। अब हमें बैक आना है। बैक आकर हमने रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। फिर उसके बाद हम बैक और फ्रंट पार्ट को बाद में जोड़ेंगे जब स्लीव की बुनाई पूरी हो जाएगी। अब रॉन्ग साइड है तो रॉन्ग साइड को हमने पर्ल बुनकर ही ये रो पूरी करनी है। तो सारे फंदे हमने पर्ल ही बुनने हैं।
रॉन्ग साइड की हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब आगे हमने जैसे पहले स्लीव की एक साइड की बुनाई की थी, उसी तरह से इस साइड की स्लीव की भी बुनाई हमने पूरी करनी है। फिर बाद में हम बैक और फ्रंट पार्ट को जोड़ेंगे और आगे की बुनाई पूरी करेंगे। हमने दूसरी साइड की स्लीव की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हमें बैक और फ्रंट पार्ट को इस साइड भी जोड़ना है। तो जोड़ने के लिए हमने बीच में उसी तरह से दो फंदे बढ़ाने हैं, जैसे हमने फ्रंट और बैक को जोड़ते टाइम बढ़ाया था। तो यहाँ पे Yarn लेंगे और उसको अच्छे से पहले सिक्योर कर लेंगे। यहाँ पे इसको टाइटली हम बांध लेंगे। अब Yarn सिक्योर करने के बाद यहाँ हमने दो फंदे बढ़ाने हैं, एक और ये दो, दो फंदे बढ़ा लिए हैं। अब आगे हमें फ्रंट साइड की बुनाई करनी है। तो पहले 24 फंदे हमने सीधे बुनने हैं और बचे 8 फंदे बॉर्डर के हमने पर्ल बुनकर ये रो पूरी करनी है। पहले फ्रंट बैक और दोनों शोल्डर्स के फंदे मिलाकर टोटल 224 फंदे थे। फिर शोल्डर के फंदे 100 फंदे अलग होके 124 फंदे रह गए थे। हमने फ्रंट और बैक को जोड़ते समय दो दो फंदे बढ़ाए तो 4 फंदे बढ़कर 128 फंदे हो गए हैं। अब हम रॉन्ग साइड की बुनाई करेंगे तो एक फंदा हमने स्लिप किया और बाकी फंदों को पर्ल ही बुनकर हमने ये रो पूरी करनी है। रॉन्ग साइड की भी हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसके आगे की बुनाई करना हमने बाकी है। अब योक तक की बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब जैसे इस कार्डिगन में हमने आगे पर्ल रोज बुने, फिर इसकी लंबाई हमने कंप्लीट की और आगे फ्रिल भी हमने बुना है। तो जो ये पर्ल रोज़ है वो हमने अभी यहाँ बुनने हैं। तो 4 पर्ल रोज़ राइट और रॉन्ग साइड मिलाकर हमने बुनने हैं। फिर साथ में बटन होल की भी हमने बुनाई करते जाना है। तो यहाँ पे जो पर्ल रोज़ है पहले वो हम बुन लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला फंदा उसको स्लिप करना है और बाकी फंदों को हमने पर्ल ही बुनकर ये रो पूरी करनी है। इस रो की बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब लास्ट रो को ही रिपीट करके 3 रोज़ हमने इसी तरह से बुनने हैं। हमने 4 पर्ल रोज़ कंप्लीट करने हैं, उसके बाद आगे की बुनाई करनी है। हमने बॉर्डर बुनना है बटन होल के साथ और राइट साइड हमने सीधी बुनाई करनी है, रॉन्ग साइड पर्ल बुनना है और बेबी के हाइट के हिसाब से इसकी लंबाई रखनी है और साथ में फ्रिल भी बुनना है। कार्डिगन की लंबाई भी हमने कंप्लीट कर ली है, फ्रिल भी बुन लिया है और बॉर्डर की बुनाई के साथ फंदे बाइंड ऑफ करके इसकी लंबाई कंप्लीट हो गई है।
इसकी जो लंबाई है आप अपने बेबी के हाइट के हिसाब से बुन सकते हैं। फ्रिल की बुनाई कैसे करनी है हमने पहले सीख ही लिया है। Friends, हमने कार्डिगन की बुनाई तो कंप्लीट कर ली है, अब स्लीव्स को सीलना बाकी है। तो स्लीव की अब हम सिलाई करेंगे। स्लीव को सीलने के लिए पहले ही हमने Yarn कट कर लिया था, अब इसको निडल में इंसर्ट कर लेंगे और याद रखिएगा इसको राइट साइड से ही सिलना है। तो सबसे पहले हम Yarn को अच्छे से यहाँ पे सिक्योर कर लेंगे। स्टार्टिंग में इसकी दो बार हम अच्छे से सिलाई कर लेंगे। हमने दो बार सिलाई कर ली है, Yarn को अच्छे से सिक्योर कर लिया है। अब इस तरह से एक एक फंदा दोनों साइड से हमें उठाते जाना है और इसको सीलते जाना है। यहाँ तक हमने सिलाई कर ली है। अब इसी तरह से आगे भी हमें सिलते जाना है और दोनों स्लीव्स की हमने सिलाई कंप्लीट करनी है। दोनों स्लीव्स की सिलाई भी हमने कंप्लीट कर ली है। इसी के साथ कार्डिगन की बुनाई और सिलाई कंप्लीट होती है। बस इसमें आप बटन्स लगाने बाकी है जो कि हम बाद में लगा लेंगे। तो Friends, ये फ्रिल वाला कार्डिगन आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और बाकी अपने Friends को भी आप इसको शेयर करना चाहे तो बिल्कुल शेयर कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की कार्डिगन बुनकर आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं या अपने बच्चों के लिए भी घर बैठे बैठे बुन सकते हैं। I hope friends इस कार्डिगन की बुनाई आपको बहुत ही ईजी लगी होगी। अब आप भी अपने बच्चों के लिए बुनकर अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करेंगे, जैसे कि आप हमेशा करते आए हैं। ये उनके लिए जो मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं। मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक में सेम नाम से आईडी है, आप अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर उसमें कर सकते हैं। यदि कोई क्वेश्चन हो तो आप उसमें मुझसे पूछ सकते हैं। Friends, आज के लिए बस इतना ही। हम बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें, खुश रहें और स्वस्थ रहें। आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।